प्रेंट्स में सुरजगुमार आपको स्वागत करता हूं यूटू चनल स्विया क्लासे पहें कैसे दोस्त आई होप सभी अच्छ होंगे दोस्त जैसे कि आप लोगों पता है डेली 8 एम पर मेरा क्लास टर्ण क लावश आधा क्लास अइस ब्रइस गदोस्तो में क्या मेरा संटेंश टोगा संटेंश किआंशा शंटेंश आपके क्या संटेंश बहुत ही क्या थक्ämान करते करा दोस्त Wor 시청 लोग म Хотपूर्द महाתफ़पूर्द जैसे कि हम लोग उसके में हैं डैली बैसिज से को सब्ढकिन्स प्रेयोक करते उसे सैंटेंश कूछ जानने वाले कॉंटिन्यू Amaus क्या कocket श्quराइब कर रिजिंग करें इसके बाद क्या किजिए आप तो चल्छ सब्सक्राइब कर दूस्तों नगी इंग्लिजिस के और स्थार्ट करते हैं और श्टार्ट करने से जो ड्रैक्किली हम लोग इसको क्या कर सकते हैं इसे बोल सकते हैं जैसे बहुत सारह होता है जैसे कि आप कई किसी से कैसी है तो लोग हिंडी में बोलते हैं कि ए로 कि और से इसे प्रकार को हुआ आए distributions में आजके बहूवाद सकते दोस्तों चलिए जानते की क्या क्या सेन्टेंस है जिसको हम लोग क्या करते हैं بिषडार रोज हम लोग घर मेंद में आफिस में चरह क्यों प्रोक्ते जोलने सब्सक्राइब चाव करते हैं और चलिए और क्या कौन पर बात करते किसी से या कहीं पर जाते हैं फर्स्-क Chill मिलते हैं उनका हाल चाल पुछते हैं तो सब से पहले आपके मूझे अवाज निकलता है कि कैसे हैं आप दोस्तो आब हिंदी में तो बोलते हैं पर इंगलिस में कैसे बोलेगा इसी को कैसे है आप इसके लिए दोस्तों आप इंग्लिस में क्या की बोलेगा How are you doing? क्या बोलेगा? How are you doing? यानि How are you doing? यानि कैसे है आप? दोस्तों जो कि आपको मालूम है पर डे हर रोज जब किसी से आप मिलते हैं फर्स्ट टैम तो उसका हाल चाल उसका पता आप जानने के लिए आप सबसे पहला और यही जाप पूछते हैं कि कैसे है आप? दोस्तों ये इसको आप इंग्लिस में क्या बोलेगा? How are you doing? क्या बोलेगा? How are you doing? How are you doing का मतलब कैसे है आप? Clear दोस्तों? तो आज के बाद आपको हिंदी में कैसे है आपके लिए क्या प्रियोग करना इंग्लिस में? How are you doing? क्या प्रियोग करना है? How are you doing? चलिए दोस्तों नेक्स सेंटेंस क्यों बढ़ते हैं मैं बहुत अच्छा हूँ आप बताइए जैसे मालनी जा आप पूछे थे किसी से तो उसे में उनको बोलना है By chance By the way आपको मिल गए पहले वो ही आप से पूछ दिये कि कैसे है आप दोस्तों ताप आप बोलते हैं क्या बोलते हैं मैं बहुत अच्छा हूँ आप बताइए यह बात बोलते हैं जेनरले दोस्तों सभी आद मी किसी से सबकिश सकते हैं यहीं बात वह बहुत अच्छा हा आप कैसे आप अपना बताये या आप बताइए तोजे को इसको inगलिस में कैसे प्रेयोक करेंगों दोस्तों I am doing great lab I am doing great how about you यानि में बहुत अच्छा हूँ आप बताए यानि आपने बार में बता दिये कि I am doing great में बहुत अच्छा हूँ आप बताए तो how about you का मतलब आप बताइए अपने बारें बताइए आप कैसे है दोस्तों तो आप समाझ चुके दोस्तों जैसे आप किसी से पूछ रहा है कैसे है आप तो आप इसके लिए इंग्लिस में प्रियोग कीजेगा का प्रियोग कीजेगा हाँ अरु सके बदले में 2018 क्या जवा देंगे मैं बहुत अच्छा हूं आप से पूछ आप से प्रियो इंग्स में प्रियोग करना है या यह लिएग़ इया यानि मैं बहुत अच्छा हूँ आप आप नहीं तो दोस्तों यह दोनों संटेंस जो हम आपको दिये हैं यह डेली विशस पर दे आप प्रियोग करते होंगे या आपके सामने कोई दूसरा वेक्ति यह वाला संटेंस का प्रियोग करते होंगे वाक्ति का प्रियोग करते होंगे दोस्तों यदि आज के बाद मेरा क्लास आप देख रहे हैं तो प्रोपर तरीका से मेरा क्लास देखे रेगुलर बसी सब्सक्राइब देखते रहेवें दोस्तों इसी परकार के जितना भी आपको आप भी तरह का बात बोलता हैं अब एक क्लास के माध्यूंस दोस्तों आपको कुछ ने-कुछ घ्र 5 9 8 Tsk बहुति इंपोर्टेंट फे और बहुत gekommen भी लोग इसका यूज करते नेश्च वूऔर चलते दोस्तों आप कहां कि बात कहां लेकर जा रहें तो आप किसी से बात करते और कोई बात को क्या करते बढ़ा कर बढ़ा कर बोलते-रथे यह तो क्या टä की बात कहां में बोलने के लिए आप क्या प्रियों किजेगा वाई आर यू मेकिंग दिस अबाउट एवरिटिंग इल्स यानि आप कहां की बात कहां लेकर जा रहे इसके इंग्लिस में बोलने के लिए बोलेगा बोलेख वाई आर यू मेकिंग दिस अवरिटिंग इल्स यानि आप कहां के बात कहां लेकर जा रहे दोस्तों 하기 , Merci até आप आ जाते हैं या माली जा माली का अजाता किसी को क्या बोलते हैं 50 काम पर रहे हैं बोलते हैं न 50 काम पर रहे हैं तो इसके इंगलिस में क्या बुलिएगा देर आर प्लैंटी ऑफ स्वेंडिंग दोस्तों सारे काम यह से करले बहुत सारे काम यहां नहीं दोस्तों यहां पर काम बताने के लिए हैं उसका मतलब को फिक्स नहीं होता है कि 20 नुम्ड कि हमतलब यानि वह प्त सब्क्रwe financing ласт में गजरा लेकिन अर्ण और यहां की लिए tول शबस्काव काम की अबारो के घो सब्सक्राण प्रयोग कर लेते हैं तो plenty का मतलब क्या होता है यानि बहुँ सारा काम लगववग है जो पता नहीं है क्यों नहीं है कि 10 य rapping नहीं है यानि बहुँ सारा काम में 10 भी करो ser danger 20 भी हो सकता है 50 भी हो सकता है तो 50 काम परहे है इसके या इस प्रकार से इससी प्रकार का सब्सक्राइब करते ही ये लेकिन आज चले इसका मतलब या इसका क्या मतलब है जैसे आप कोई चीज़ को को बोल है आपने समझ पार है तो प्या बोलते हैं इसका क्या मतलब है इसका मतलब जैसे इस प्रकार का सब्दकों उसमें इंग्ली स tão Olaf これ बूलजेव है what does it mean next दोस्तों आप इसे किसे कैसे लिखते हैं जैसे कोई चीज है आप नहीं लिख पाते हैं आप नहीं जानते हैं तो कोई सामने वाला जब आपको बताते हैं या नहीं आप उनसे पूछते हैं कि आप इसे कैसे लिखते हैं यानि आप इसे कैसे लिखते हैं तो इसके लिए इंग्लिस में क्या बुलिएगा इसके लिए क्या प्रयोग की जगें इंग्लिस में आप यह बारत बोलते हैं जैसे आपका टीचर है जैसे हम खुद बोल रहे अभी कोई चीज बोलते हैं अप एक बार बन नहीं समझ पा रहे हैं तो आप बोल सकते हैं कि क्या आप यह दुबारा बोल सकते हैं या मालीजी कोई आपके सामने कोई बात बोलता है आप से आप एक बात में नहीं समझते तब उनसे बोलते हैं क्या आप यह दुबारा बोल सकते हैं इसके लिए इंगलिस में आपको दोस्तों बोलना है कुड यू, रिपीट डैट प्लीज? क्या बुलेगा? कुड यू, कुड यू, रिपीट डैट प्लीज? क्या आप ये दुबारा बोल सकते हैं? could you repeat that please दोस्तो next क्या है जो हो गया उसे भूल जाएए जैसे बहुत सारा जगह पे कोई बात हो मतलब जैसे आप बोलते हैं बहुत सारा जगह पे इसका प्रयोग करते हैं जो हो गया उसे भूल जाएए दोस्तो इसके लिंग्विश में क्या प्रयों किज़ेगा जो हो गया उसे भूल जाएएए यानि इसका मतलब लेट बाई गॉनस लिटबाई गॉनस फिख बी बी बयाइगोंस दोस्तों दोस्तों vivir गॉल जायonta येसे कोई बच्चा कोई गलती कर देता है तो क्या वोलते हैं जो हो गया उसे भूल जाएए दोस्तों अब इंग्लिस में क्या वूलेगा जो हो गया उसे भूल जाएए इसका मतलब let bygons be bygons सीर मतखा हो जास आपको כई मतलए बार बार मतलद तंग करते हैं अध्zne के मेरा सीर मतखा है उन्हें मुझे तंग मतखरों के इसंग अब क्या tudo दोस्तों डांट नगमी यह बनी परसां मत तो जैसे को आपके घर में कुई बच्चे होता है को भी होता है जो बहुत बदमास होता सरार्थि होता ता उसको बोलते हैं मेरा सर मत खाओ या कोई चीज पूछते रहते हैं बार-बार ता बोलते हैं मेरा सरमत खाओ दोस्तों यह संटेंस के आप इंग्लिज में क्या बोल सकते हैं don't nag me यहीं मेरा सर मत खाओ यहीं मुझे परसान मत करो नेक्ट दोस्तों क्या है अभी तक सब कुछ अच्छा है जैसे आप कोई चीज पूछते हैं कोई काम चल रहा है यादि कोई पैसेंट माले आपके घर के कोई आदमी ऐसा है होस्पिटल में बढ़ती है किसी तब्यत गरवर के लेकर दोस्तों तो आप कॉल करके पूछते रहत है तो इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेगा सो फार सो गुड और आभी तक सब अच्छाह है जैसे आप से पुछेंगे कैसा है कैसा इस्थिति है ता बोलते हैं अभी तक सब अच्छा है यानि सो फार सो गूड यानि अभी तक सब अच्छा है क्लिए दोस्तों नेक्ष्ट है तुम्हें पता है आज तो कमाल ही हो गया दोस्तों ऐसा सब्द आप जरूर मतलब पढ़ जिवन में प्रसुनते होंगे या बोलते होंगे दोस्तों यानि किसी से बोलते आप तुम्हें पता है आज तो कमाल ही होगया जैसे कहीं पर कोई घटना होता है को ऑच्छानग को ऐसा जिसको सोचरने невाह ता अब आप आपके सामने कोई बोलते हैं कि तुम्हें पता है आज तो कमाल ही हो गया तो इसको इंग्लिस में आप कैसे बोलेगा क्या बुलेगा दोस्तों यू नो डैट क्या तुम जानते हो या तुम्हें पता है यू नो डैट या तुम्हें पता है कि नो डैट आज तो कमाल ही हो गया something amazing happened today यानि इसको क्या बोलेगा you know that something amazing happened today तुम्हें पता है कि लिए दोस्तों क्या बोलेंगे you know that आज तो कमाल ही हो गया इसके लिए something amazing happened today तुम्हें पता है आज तो कमाल ही हो गया यानि बहुत अच्छा बात होता है तो क्या बोलते हैं तुमें पता है आज तो कमाल ही हो गया यू नो डैट संथिंग एमेजिंग है पेंड टूडे किलियर दोस्तों इसी प्रकार से बोल लिएगा जब भी आपको इस्ट्रा का संटेंस को यह मतलब वाक्य को जब इंग्लिस मतलब आपको बोलना है तो दोस्तों हिंदी का जगप गपे लरा रही हूं जैसे दोस्तों आपको पता है आपके घर में बहुत सारा काम होते हैं अब मतलब किसी से कोई आ जाते हैं कोई मतलब मिल जाते उस समय आप उनसे बात करने लगते हैं तो बहुत समय बात करते करते बीच जाता आपको पता भी नहीं चलता कि कि इतना समय हुआ आपको ध्यान वह उतर जाता है कि हमको काम करना है दोस्तों तो उस समय जब आपको अजबात करते करते जब आपको क्या होता है अचानक याद पड़ता है कि बहुत सारा काम बांकी है करना तो आप क्या बोलते हैं अरे सारे घर के काम परे हैं और मैं बैठकर गप्पे रहे हों तुछ कुछ इंगलिस में बोलेगा ओह औल्दक्चोर्ट ओर पेंडिंग एंड आयाम हेर गौ सिंग गॉस्पिंग क्या बोलेगा ओह अल्दक्चोर्ट are फैंडिंग हो साथे काम परे हैं और मैं यहां बैठकर गपिलर आ रहे हैं इसके लिए क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे दोस्तों यह sentence आपको समझ चुके हैंगे इस परकार का sentence को आप डेली बैसिस पर पढ़ दे हर दिन हर समय आपको कहीं भी इस परकार का sentence बोलने के जरूरी लगता है आप इस परकार का sentence वाक्ये को आप Hindi में पर्योंग भी करते दोस्तों पर माला जी आपको English में याँ इस कॉ आप याद कर लेता है तो दोस्तों ही ऩngंदि कर दोस्तों जो की आपके लिए बहुत यह दोस्तो आज कि आपको अच्छा लगा दोस्तो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए जिसे कि इसी परकार कर मेरा इंग्लिष टेवरिक अमाधम से भी बताता है कि किस टेंस में किस परकार का सेंटेंस का प्रियोग करना है कहां पर क्या करना है जब दो दोस्त मिलेंगे तीन दोस्त मिलेगे ते किस परकार बात करना है जब दोस्तों यह सभी परकार कर आपको क्लास के माध्यमës तो दोस्तों आप देखते हैं मेरा class daily basis पर कीजिए जरूर हम इस अभी परकार के जितना question आता है इंग्लिस में interview तक का बात सभी आपको month करवाएंगे इस class के माध्यम से दोस्तों तो दोस्तों मेरा ये चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे कि आपको daily basis पर मेरा